आज चाशंबे 19 फरवरी और साल 2020 है आप सुन रहे हैं रेडियो जरुमबिश उर्दो मैं हु मेरा बलोच आपकी खिदमत में हाजर हूँ मश्के में काबिस पाकिस्तानी फोर्स पर हमला हुआ है जिसकी जिम्मदारी बलोच लिबरेशन फरंट ने कुबूल की है मश्के और वाशुक से काबिस पाकिस्तानी फोर्ज ने आट अफराद को ताकत के जोर पर अगवा किया है कराची में जहरी लिगेस पहलें से आट अफराद हलक और सेप्रो मतस्र हुए है रेडियो जरुमदाश के आज की निउस बिलिटर में इन खबरों के इलावा बलोच तान से मज़िद खबरों के सासाथ इलाके और आलमी खबरें भी शामिल है आईए आज की खबरें सारें बलोच से सुनते है मश्के के इलाके मियाने कलाथ के मकाम पर काइम काबिस पाकिस्तानी फौज की एक चौकी पर नामालूम अफराद ने राकिट समयत जदीद हत्यारों से हमला किया है हमले में दोनों तरफ से फारिंग और गोलाबारी का सलसला तेर तक जारी रहा है मकामी जराय के मताबिक इस हमले में काबिस फौज को जानी व माली नुकसान उठाना पड़ा है हमले के बाद काबिस पाकिस्तानी फौज ने मियाने कलाथ के मकामी आबादी पर धावा बोल कर लोगों को शदीद जहनी और जिस्मानी तशद्दत का निशाना बना कर नदीम बलदे अली मुराद सकने मियाने कलाथ को हिरासत में लेने के बाद नामालू मकाम मुंतकल कर दिय दूसरी तरफ बलोचस्तान लिबरेशन फरंट की तर्जमान मेजर गोहरम बलोच ने इतवार की रात वादी मश्के में आर्मी की चौकी पर हमले की जम्यदारी कबूल करते हुए कहा है कि वादी में मियान कलात में काइम काबिस पाकिस्तानी आर्मी की चौकी को सरमचारों न राकेटों और बाहरी हत्यारों से निशाना बनाया जिसमें दो फौजी एहलकार हलाक और तीन जखमी हुए गौरम बलुच ने मजीद कहा है कि इसी रात साड़े आठ बचे बीलिफ की सरमचारों ने केच के लाके मादगे कलात में पाकिस्तानी फौज की एक चेक पोस्ट पर खुदकार बाहरी हत्यारों से हमला करके काबिस फौज के दो एहलकारों को हलाक और दो को जखमी किया काबिस पाकिस्तानी फौज ने बलुच इस्तान के इलाके वाशुक से साथ अफराद को हिरास्त में लेकर नामालू मकाम पर मनतकल कर दिया है मकामी जराय से मौसूल होने वाले मालूमात के मताबिक साथो अफराद शिकार पर गए हुए थे जिनको पहले लेवीज फोर्स ने गरिफतार किया था और बाद अज़ा उन्हें एफसी के हवाले कर दिया है जिनको काबिस एफसी ने लापता किया है बलूच मसल्ह आज़ादी पसंद तन्जीम बियारी के सरबरा गुलजार एमाम बलूच ने कहा है कि दिफाई फंट के नाम पर बलूच अस्तान में अर्बो रुपे जिहादी गरोहां और मकामी डेथ स्कॉाट को दिये जा रहे हैं गुलजार बलूच के मताबिक पाकिस्तान की रेगुलर आर्मी बलूच गोरिले जंग के सामने मकमल शिक्स से दो चार होने के बाद बलूच अस्तान पंजब सिंद और खेबर पखतुन खोय के तर्बियत याफ़ता जिहादी गरोहां समेत मकामी सतह पर तश्कील दिये पर अर्बो रुपे इन जिहादी गरोपों पर इस मकसद के लिए खरच किये जा रहे हैं क्योंकि बलूच मसला मुझाहमत की कुटनी रेगुलर आर्मी को मकमल शिक्स से दो चार कर दिया है पाकिस्तानी फौज अक्सर बलूच इलाकों में अपने बेस कैम्पस तक बलूच इस्तान में खुजदार के लाके तू तक से काबिस पाकिस्तानी फौज की आपरेशन में हिरासत बाद ला पतह होने वाले एक ही खांदान की 16 अफराद की गमशिदगी को 10 साल मकमल हो गए हैं जहां मतासरा खांदान के लवाह के इन अपने प्यारों के हवाले से त बरगर तलाशी ले थी कई घंटों तक जारी रहने वाले आपरेशन में गाउं के तमाम मर्द अफराद को एक जगह जमा करके काबिस फौर्सिज ने हिरासत में लेकर नामालू मकाम पर मुन्तकल किया था बाद अज़ा उन में से कई अफराद बाजयाब हो गए लेकिन 82 सा गया जहां तमाम छोटे और बड़े कारबारी मराकस बंद रहे जबकि ट्रैफिक की आमदरफ्ट भी मामूल से कम देखने में आई दूसरी तरफ तमा मकातब फिकर के लोगों ने बम धमाकी की मजमत करके पाकिस्तानी फोर्सिस को शदीद तंकीद का निशाना बनाया जब खतरनाक है। हकूमत और दीगर अदारे अवाम की जान और माल की हिफाज़त के लिए संजीदा एकदामाद उठाएं। पश्तन खामिली अवामी पार्टी की सरबरा महमुद खान अचक जई ने कहा है कि पाकिस्तान को चलाने के लिए तमाम कौमों को उनकी साहिल و वसाहिल पर इखतियार देना होगा। महमुद खान अचक जई ने इस अज़म का ऐलान किया है कि पार्लिमंट और अदलिया के आज़ादी के लिए वुकला के शान बशान होकर अपना किरदार अदा करेंगे और आइन वा कानून की हुकमरानी पार्लिमंट की बालादस्ती, कौमों की बराबरी, जमहूर की हुकम और असुलम पर चलने वाले मुल्क के लिए किसे भी कुर्बानी से दरीख नहीं करेंगे। बंदबस्त पाकिस्तान के पीके में डेरा इसमाल खान के इलाके कुलाची में पुलीस वेन के करीब बंधमा के में दो पलीस एहलकार हलाक और दो जखमी हो गए हैं। कुलाची के इलाके केमारी में जहरीली गैस से हलाक होने वाले अफराद की तादाद आठ हो गई हैं। जबकि मजीद 20 से जायत मतासरे शहरी हिस्पिताल मनतकल किये गए हैं। जबकि टोटल मतासरें की तादाद 500 तक पहुंच गई है। दूसरी तरफ 24 गंटे से जायत गुजरने के ब परकरार हैं। हिमन राइट्स कमिशन आफ पाकिस्टान ने सिंध में नीजी टीवी चेनल के सहाफी अजीज मेंन की कतल की आज़ाद न तहकीकात के मतालबा कर दिया है। जियो नियूस के मारनिंग शो जियो पाकिस्टान में गुफ्तगू करते हुए हिमन राइट्स एक शखस नहीं इदारे का गतल है पाकिस्तानी विफाकी वजीर दाखला एजास शाने कल अदम तहरी के तालबान पाकिस्तान और जमायत अहरार की साबिक तर्जमान एहसान उल्ला एहसान की फरार से मुतालिक मीडिया में चलने वाले खबरों की तस्दीक कर दी है पाकिस्तान की पार्लिमेंट हाउस में मीडिया से खेर रस्मी गुफ्तकों के दौरान एक सवाल का जवाब देते हुए अजास शाह का कहना था कि एहसान अल्ला एहसान के बारे में जो खबर आ रही है मैंने भी पड़ी है और वो सही है अफगानिस्तान के हकुमत ने एलान किया है कि अमरीका और तालबान के दर्मयान होने वाले मशरूत अमन मौाइदे का हत्मी एलान अगले हफ़ते होगा अफगान सदर अशर अफगानी के तर्जमान सिद्धिक सिद्धिक के मताबिक अमरीका तालबान अमन मौाइदा मुकमल तोर पर मशरूत है इस अमन मौाइदे से अफगानिस्तान में तशद्ध में कमी वाकि होगी। दूसरी तरफ एक सेनियर लीडर ने तालबान की हामी एक नियूज एजनसी को बताया है कि दोनों फरीकों ने बाहमी तोर पर ये फैसला किया है कि वो गतर की सदर मकाम दोहा में मौाइदे पर दस्खटों की एक तकरीब का इहतमाम करेंगे। जहां मौाइदे पर दस्खट होने के फौरम बाद अमरीका और अफगानिस्तान पांच हजार तालबान कैदियों को रिहा कर देंगे जबके इसके जवाब में तालबान अपनी हरासत में मौजूद तकरीबन एक हजार कैदियों चोड़ेंगे। इंसाने हकोग पर काम करने वाली तन्जीम हेंगाओ हीमन राइट सेंटर ने अपनी आदाद शुमार के मताबक बताया है। जनवरी साल 2020 में एरानी जेलों में सजा मौत के 36 कैदियों को फांसी दे दी गई है। रिपोर्ट के मताबक 32 अफराद को उनकी मकररत तारीख से कबल ही कतल के इल्जाम में तख्तेदार पर चड़ाया गया है और दीगर चार अफराद को मन्शियत से मौनसलिक इल्जामात के तहट फांसी दी गई। सहाफियों की बेनल अक्वामी तन्जीम आई फजे ने कश्मीर के एक मकामी सहाफिय की गिरिफतारी की शदीद अलफाद में मजब्मत की है आई एफ जे के इलामिय के मताबिक 16 फरवरी की रात को 11 बजे कश्मीर के इलाके पुलवामा में पुलीस ने एक डी एस पी की सरबरही में मकामी सहाफिय कामरान यूसफ के घर पर चापे के बाद गिरिफतार करके ले गई है और रात के वक्त घंटों उन से इस बात पर तफ्तीश की गई है कि कामरान मनजूर के नाम से पाकिस्तान नवाज हर्यत लीडर सेद अली गिलानी का ट्वीटर अकाउंट चलाता है बाहरत में नई देली की अदालत ने निर्बहरेप केस के चार मुझरमों को फांसी की सजा देने के लिए तीन मार्च की तारीख मकरर कर दी है अदालत ने अपने रिमार्क्स में कहा है कि मुझरमों को तीन मार्च की सुबा छे बजे तख्तेदार पर लटकाया जाए मुझरमों की सजा में मज़ी ताखिर मतासरा फराद के हकोग और इनसाफ की खिलाव फर्जी है बारते सुप्रेम कोट ने आर्मी में खवातिन को भी मर्द अफसरां के मसावी अख्तियारात और मुस्तकिल कमीशन देने का हकुम दे दिया है जस्टिस डी वाई चिंदर चूर और जस्टिस अजीर स्टूगी पर मुझतमिल बेंच ने कहा है कि खवातिन की जिसमानी खुस्सियात का उनकी अख्तियारात से कोई तालुक नहीं है और उनके हवाले से दिक्यानिसी सोच वाली जहनियत को बदलने की जरूरत है अदालत ने हकूमत की सरजनिश करते हुए कहा है कि हकूमत की दलाल तफरीक पर मबनी परेशन कुन और दिक्यानिसी है चीन में कोरोना वाईरस से हलाकतों का सिलसला जारी है जहां इससे मज़ीद 98 अफराद मौत के मुझ में पहुंच गए है ताजा 98 अफराद की हलाकतों के बाद कुरोना वाईरस से अमबात की तादाद 1868 हो गई है और वाईरस की नतीजे में मज़ीद 1886 अफराद मतासर हुए है और मतासर अफराद की मजमुई तादाद 72,436 तक पहुंची है रूस वजारत दिफगां ने कहा है के रूस दहशडगर्दे के खिलाफ जंग में शाम की हमायत जारी रखेगा वाज़र है अमरिका और तुर्की की जानेब से गुजशता दिनों रूस से शामी हकोमत की हमायत रोकने का मुतालबा किया गया था अब रूस की जानब से ये बियान तुर्क और अमरेकी सदर के हालिया बियान के बाद सामने आया है यूर्पी यूनियन ने शाम में शामी हकोमत की मावनत करने वाली आठ कारूबारी शख्सियात और मतादित एदारों पर अक्तिसादी पाबंदिया आइद की है मेडिया रिपोर्स के मताबिक यूर्पी यूनियन की यूर्पी कौंसल की तरफ से जारी बियान में कहा गया है कि नई पाबंदियों में शामी हकोमत की मदद करने वाली आठ शख्सियात और दो इदारों को हदफ बनाया गया है ये शखसियात और इदारे असद हकूमत पर यूर्पी ममालिक की तरफ से आइद करदा पाबंदियों के खिलाफ वर्जी के मरतकिब हो रहे थे अक्वाम मतहिदा के इनसान हकूक के अमूर के असिस्टेंट सेकरेटरी जनरल मार्क लोकोक ने एक बयान में कहा है कि यकम दिस्मबर से अब तक शमाल मश्री की शाम में जारी लड़ाई के नतीजे में नौ लाक अफराद बेगर हो चुके हैं उन में से अक्सरियत खवातिन और बच्चों की हैं अक्वाम मतहिदा के अधिदार के मताबिक बेगर होने वाले अफराद सख्त सर्दी में खुले आसमान तले जिन्दगी गुजारने पर मजबूर हैं कि महाजरिं के कैम्प उन्हें रहाश फराम नहीं कर सकते और माई इस असली अर्गान ने तुर्क सेदर राजब तैयब इरदगान की हकोमत को شदेड तंकीत करने चाहन बनाते हुए कहा है कि दुन्या ब हर में आज़दी और इन्सान ह्कुब का वाविला करने वाले तैयब अर्दगान की हकुमत ने अपनी मुल्क में आज़दे इस हारराय का गला गून रखा है मेसिस असले अर्दगान को गुजश तर जुम्ह के रोज इस्तंबुल की एक अदालत ने मलकी सालमियत पर समझोता करने और देहशतगर तंजीम की रिकनियत इक्तियार करने की इलजमात में बरी कर दिया गया था ताहम उनका कहना है कि उन्हें डर है कि तर्की वापसी पर उन्हें दुबारा गिरिफतार कर लिया जाएगा अफरीके मुलक बरके नफासों में मुसल्ह अफराद ने फारिंग करके 24 अफराद को हलाक कर दिया है जिन में एक पादरी भी शामिल है हुकाम ने बताया है कि तशिद्द के इस वाके में मुसल्ह अफराद जाते हुए तीन अफराद को जबर्दस्ती अगवा करके अपने साथ ले गए हमले में कमस कम 18 अफराद जखमी बे हुए है आज की नीज बुलेटिन का यही पर अखताम होता है आप सुन रहते हैं रेटियो जुम्टिस से खबरे इसी के साथ इजासत चाहते हुए